नमस्कार किसान भाइयों, हमारे YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं फास्फोरस धारी उर्वरकों के बारे में। फास्फोरस धारी उर्वरकों के क्या कार्य है, क्या इसके कमी के लक्षण है, कब हम फसलों में इसका उपयोग करना चाहिए और किन किन उर्वरकों का इस्तेमाल करना चाहिए। इस फास्फोरस धारी उर्वरकों का जो क्लासिफिकेशन है इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने की कोशिश करेंगे, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। किसान भाइयों, फास्फोरस के कार्यों की बात की जाए तो यह मुख्य रूप से जड़ों के विकास एवं जड़ों के फैलाव के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो हम मुख्य रूप से जो फास्फोरस है बुआई के समय ही इसका इस्तेमाल करते हैं। दलहनी फसलों में जो गांठें होती हैं उनके निर्माण में और उनकी संख्या बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। पौधों में कलियों, फूलों, बीजों, फलों के विकास में इसका बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। साथ ही यह भूसे की तुलना में दाने का अनुपात बढ़ा देता है, यानी कि ये दानों के निर्माण में बहुत ही आवश्यक पोषक तत्व है। किसान भाई, अगर फास्फोरस के कमी के लक्षण की बात की जाए तो फास्फोरस की कमी के कारण पौधों का छोटा रह जाना, जड़ों का विकास रुक जाना, पत्तियों का रंग हरा हरा और किनारे से लहरदार हो जाना इसके मुख्य लक्षण है। अधिक कमी से तने का गहरा पीला रंग पड़ना, फल और बीज का निर्माण सही से नहीं होना, ये सारे लक्षण आपको फास्फोरस की कमी के कारण पौधों को में देखने को मिलेगा। फास्फोरस जड़ों के विकास के साथ ही ऊर्जा और शीघ्र फलन पकने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। किसान भाई, फास्फोरस धारी उर्वरकों की क्लासिफिकेशन की बात करें तो इन्हें दो कैटेगरी में बांटा गया है। पहला है जल में घुलनशील उर्वरक, जिनको कि हम मोनोकैल्शियम फास्फेट कहते हैं। इसके अंतर्गत तीन उर्वरक आते हैं। पहला है सिंगल सुपर फास्फेट, जिसमें 16 प्रतिशत तक फास्फोरस रहती है। डबल सुपर फास्फेट, जिसमें 32 प्रतिशत तक फास्फोरस रहती है। तीसरा है ट्रिपल सुपर फास्फेट, जिसमें 46 से 48 प्रतिशत तक फास्फोरस पाई जाती है। अगर फास्फोरस के दूसरे क्लास, क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसमें साइट्रिक अम्ल में घुलनशील फास्फोरस आते हैं, जो कि डाई कैल्शियम फास्फेट कहलाते हैं। और इसमें पहला ही है डाई कैल्शियम फास्फेट, जिसमें कि 34 से उनचालीस प्रतिशत तक फास्फोरस होता है। दूसरा है रॉक फॉस्फेट। रॉक फॉस्फेट में 20 से 40 प्रतिशत तक फास्फोरस पाया जाता है। बेसिक स्लैग, बेसिक स्लैग में 14 से 18 प्रतिशत तक इसमें फास्फोरस पाया जाता है। हड्डी का जो चूरा होता है इसमें 20 से 25 प्रतिशत तक फास्फोरस पाया जाता है। किसान भाइयों, फास्फोरस धारी उर्वरकों का मुख्य रूप से उपयोग अंतिम जुताई के समय या तो फिर बुआई के पहले या बुआई करने पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। अगर बीच में इसकी आवश्यकता होती है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you for watching this video.